हेलो एवरीवन और welcome back to my channel. इस वीडियो में मैं हाल ही में रिलीज हुए fantasy Korean drama My Demon के पहले एपिसोड को एक्सप्लेन। कहानी की शुरुआत में हमें बताया जाता है कि डेमोन्स असल में इंसानों के साथ ही रहते थे और इंसानों की मुसीबत में उनके गार्जियंस बनकर उन्हें प्रोटेक्ट करते थे। फिर सीन कट होता है और हमें फीमेल लीड दोही को दिखाया जाता है जो घने अंधेरे में किसी से डर के भाग रही है। वह एक जगह रुक जाती है और सामने देखती है कि कोई उसकी तरफ आ रहा है। इसे देखकर वह मन में कहती है, जो मेरे सामने से आ रहा है वह पता नहीं मुझे मारने या मुझे बचाने आ रहा है। मुझे नहीं पता कौन मेरा दोस्त है और कौन दुश्मन, पर चाहे जो भी हो वह उस आदमी की तरफ भागने लगती है। इसी के साथ सीन कट होता है और हमें 200 साल पहले का सीन दिखाया जाता है, जहां एक टेंट जैसे चर्च के अंदर लोग काफी डरे हुए थे और गॉड से प्रार्थना कर रहे थे। वहीं चर्च का फादर उन्हें डेमोन्स के बारे में बता रहा था, लेकिन कुछ ही देर में वहां काले कपड़ों में गुवन आ जाता है। इसे देखकर सभी लोग डीमन आ गया कहकर भाग जाते हैं। गुवन पेडेस्टल के ऊपर चढ़कर अपना चेहरा रिवील करता है और हमें पता चलता है कि वह एक डीमन है। वह वहां से जाने ही लगा था तभी एक छोटी बच्ची गुवन पर एक क्रॉस फेंक कर मारती है, जिससे उसके चेहरे पर कट लग जाता है। तभी चर्च का फादर बच्ची को वहां से ले जाने की कोशिश करता है, मगर वह नहीं जाती। तो गुवन वह क्रॉस उठाकर बच्ची के हाथ में देकर चला जाता है। जाते हुए उसके चेहरे का कट भी गायब हो जाता है। चर्च से बाहर निकलकर वह एक चुटकी मारकर अपना ड्रेस चेंज कर लेता है। वहां से जाने लगता है और बताता है कि इंसानों के तीन दुश्मन होते हैं, पहला उनकी बॉडी, दूसरा उनकी ज़रूरतें और तीसरा इविल स्पिरिट्स। थोड़ी देर में वह समंदर के पास पहुंच जाता है, जहां एक आदमी मछलियां पकड़ने की कोशिश कर रहा था। गुवन उसके पास आकर कहता है, मुझे लगता है कि तुम काफी समय से भूखे हो, क्या तुम्हारी इच्छा अपनी भूख मिटाने की है? वह आदमी कहता है, हाँ, पर मेरी कोई मदद नहीं कर सकता क्योंकि चारों ओर अकाल पड़ा हुआ है। गुवन कहता है, किसने कहा? देखो, समंदर में मछलियां भरी पड़ी हैं। यह कहकर वह चुटकी मारता है तो समंदर में बहुत सारी मछलियां उछलने लगती हैं। यह देखकर वह आदमी हैरान हो जाता है और गुवन से कहता है, मुझे समझ आ गया तुम कोई गॉब्लिन हो। यह सुनकर गुवन उसे डांटते हुए कहता है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे उस गॉब्लिन जैसे अगली स्पिरिट से कंपेयर करने की? तो वह आदमी कहता है, फिर तुम जरूर ड्रैगन किंग हो। गुवन कहता है, मैं उसके जैसा बूढ़ा नहीं हूँ। तो वह आदमी कहता है, फिर तुम जरूर वो नाइन टेल्ड फॉक्स हो। गुवन कहता है, वे कुत्ते जैसे बदबू मारते हैं। तो वह आदमी पूछता है, फिर तुम हो कौन? गुवन कहता है, मैं अंडरवर्ल्ड का डीमन हूँ, तुम इंसान इविल स्पिरिट बुलाते हो। वह आदमी इस पर विश्वास नहीं करता और कहता है, लेकिन तभी वह देखता है कि एक बड़ी मछली उछलते हुए उसकी ओर आ रही है जो आकर उसके ऊपर गिर जाती है, जिससे उसे गुवन की बात पर विश्वास हो जाता है। वह कहता है, क्या तुम सच में मेरी विश पूरी कर सकते हो? तभी गुवन एक कॉन्ट्रैक्ट दिखाता है और कहता है, तुम्हारी यह विश फ्री में पूरी नहीं होगी, इसके बदले में तुम्हें मेरे साथ एक डील करनी होगी। पूछने पर वह बताता है कि यह डील दस साल की होगी।
दस सालों में तुम कभी भी भूखे नहीं रहोगे, पर उसके बाद तुम्हारी बॉडी मर जाएगी और इसे तुम इंसान हेल कहते हो। वह आदमी इतना भूखा था कि वह और कुछ नहीं सोचता, बस अपनी बाकी जिंदगी भूख मिटाना चाहता था। इसीलिए वह कहता है, मैं डील के लिए तैयार हूँ। तो गुवन उसकी उंगली में सुई चुभाकर खून से कॉन्ट्रैक्ट साइन कराता है और हमें वॉइस ओवर से बताया जाता है कि डीमंस इसी तरह इंसानों की मजबूरियों का फ़ायदा उठाकर उन्हें लालच देकर अपने जाल में फंसाते हैं। इसके बाद वह आदमी बहुत सारी मछलियाँ पकड़ लेता है और गॉड का शुक्रिया अदा करता है। तो गुवन उसे कहता है, दस साल बाद मिलते हैं, और चला जाता है। इसके बाद सीन शिफ्ट होता है प्रेजेंट टाइम यानी कि 2023 में, जहां 2023 कोरियाज योगा अवार्ड फंक्शन दिखाया जाता है। यहाँ हम अपनी फीमेल लीड दोही को देखते हैं, जिसे एक बंदा फ्लर्ट करने आ जाता है। वह उसे यहाँ की वेट्रेस समझता है, लेकिन तभी अनाउंस होता है कि 2023 कोरिया सीईओ का अवार्ड मेरे ग्रुप की सीईओ मिस दोही को मिला है। यह सुनकर उस बंदे का मुंह खुला का खुला रह जाता है। दोही अपना अवार्ड लेने के लिए स्टेज पर जाती है, जहां हमें पता चलता है कि मेरे ग्रुप कोरिया की one of the leading most FB यानी फूड एंड बेवरेज कंपनी है। सीन कट होता है और अगले दिन हमें दोही को दिखाया जाता है, जो न्यूज़ में उनकी कंपनी के हाल ही में रिलीज किए हुए चिलिंग जूस का आर्टिकल पढ़ रही थी। इसमें जानबूझकर किसी ने उनके प्रोडक्ट के बारे में गलत इन्फॉर्मेशन दी थी। इसके बारे में वह अपनी सेक्रेटरी मिस शिन को पता लगाने के लिए कहती है। फिर अचानक वह अपने दूसरे ऑफिस जाने की बात करती है। मिस शिन कहती है कि आप इसे हमेशा ऐसे अवॉइड नहीं कर सकती। दोही कहती है, मेरे पास इन फालतू ब्लाइंड डेट्स के लिए टाइम नहीं है। मिस शिन कहती है, पर इससे मैडम जो बिल्कुल भी खुश नहीं होंगी। तभी दोही को मैडम जो का कॉल आ जाता है, जिसे वह ऑलमाइटी जो बुलाती हैं। उनके कुछ कहने से पहले ही दोही पूछती हैं, क्या आपने चेकअप करा लिया? मैडम जो पूछती हैं, क्या तुम्हें मिशन ने बता दिया कि आज तुम्हें कहाँ जाना है? तो दोही एक इम्पोर्टेंट काम का बहाना देने लग जाती हैं। यह सुनकर मैडम जो कहती हैं, ठीक है, फिर मैं अभी अपना इलाज बंद कर देती हूँ। अगर तुम डेट पर नहीं जाओगी तो मुझे भी कोई चेकअप कराने का शौक नहीं है। यह सुनकर दोही मान जाती है और कहती है, ठीक है, मैं डेट पर जाऊंगी और आप भी अपना चेकअप करा लेना। यह सुनकर मैडम जो कॉल काट देती हैं। इधर दोही मिस शिन से पूछती है, आखिर मुझे कितनी देर तक उस डेट वाले बंदे को झेलना पड़ेगा? मिस शिन बताती है, बस आधे घंटे तक। तो दोही चली जाती है उस ब्लाइंड डेट से मिलने के लिए। इधर हम गुवन को एक ऐसी जगह पर देखते हैं जहां पर बहुत सारी घड़ियां लगी हुई थीं। इनमें से एक घड़ी में बारह बजते ही गुवन अपने शिकार को ढूंढने के लिए चला जाता है, जो कि एक माफिया गैंग का बॉस होता है। वह एक सोना में आराम कर रहा था, बाहर उसके आदमी वेट कर रहे थे। तभी अचानक उसके सामने सब कुछ रुक जाता है और सामने से गुवन एंट्री करता है।
वह उसका साइन किया हुआ कॉन्ट्रैक्ट दिखाकर बताता है, तुम्हारा समय खत्म हो चुका है। पर वह माफिया बॉस गुवन की ओर सैंडल फेंक कर भागने लगता है, लेकिन इसका कोई फायदा नहीं होता। वह गुवन के साथ बार्गेनिंग करने लग जाता है और रिक्वेस्ट करता है, कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंड कर लो। लेकिन गुवन कहता है, तुमने डील किया था, तुम्हारी डील का टाइम खत्म हो चुका है, इसलिए अब तुम्हारी आत्मा के इस दुनिया से जाने का समय हो चुका है। हमें पता चलता है कि इस आदमी ने भी बेशुमार पैसों की लालच में गुवन का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था और आज इसका कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो चुका है। लेकिन वह गुवन को काफ़ी सारे ऑफर्स देने लग जाता है, मेरी जगह मेरे सारे गुंडों की आत्माएं ले लो। लेकिन गुवन मानने वालों में से नहीं था, इसलिए माफिया बॉस गुवन को मारने की कोशिश करता है, लेकिन इसका कोई फायदा नहीं होता। उसी वक्त उसके हार्ट में दर्द शुरू हो जाता है। गुवन उसे गुड बाय कहता है और बताता है कि उसकी डेथ हार्ट अटैक से होगी। इतना कहते ही वह मर जाता है। गुवन उसकी आंखें बंद करके वहां से निकल जाता है। तभी माफिया बॉस के गुंडे अंदर आ जाते हैं और बॉस की हालत देखकर हैरान हो जाते हैं। उनमें से एक ने गुवन को वहां से जाते हुए देख लिया था। सीन कट होता है और हमें गुवन का ऑफिस दिखाया जाता है, जहां से वह घड़ी गायब हो जाती है जिसमें बारह बज चुके थे। यानी कि वो घड़ियां इंसानों की लाइफलाइन थी जिनके साथ गुवन ने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था। फिर अगले सीन में हमें दोही को दिखाया जाता है जो रेस्टोरेंट पहुंच जाती है। एक वेटर जाकर उसे बताता है कि एक कस्टमर ने पूरी जगह बुक कर ली है। दोही का आज बर्थडे था, इसीलिए उसे लगा कि मैडम जू ने उसके बर्थडे के बारे में भी उसे बता दिया है। दोही उसे कहती है कि वह कस्टमर की गेस्ट है, तो वेटर उसे ब्लाइंड डेट के टेबल पर ले जाता है। जब दोही उसके सामने बैठती है तो कहती है कि मैं तुम्हें पहले ही बता देना चाहती हूँ कि मेरी शादी मेरे काम से हो चुकी है, इसलिए मुझे लड़कों में कोई इंटरेस्ट नहीं है। लेकिन तभी वह ब्लाइंड डेट पर बैठा आदमी पेपर नीचे करता है और वह गुवन होता है, जिसे दोही देखते ही रह जाती है। गुवन रिप्लाई देते हुए कहता है, तुम शादी अपने पिल्लों से करो या फिर अपने काम से, मुझे क्या फ़र्क पड़ता है। अगर तुम्हें ऐसे ही किसी को अपना पर्सनल इन्फॉर्मेशन देने का शौक है तो मैं तुम्हारे बैंक अकाउंट का पासवर्ड जानना चाहूँगा। दोही थोड़ा चिढ़ते हुए कहती है, क्या हम कभी साथ में स्कूल गए हैं? गुवन रूडली कहता है, कभी नहीं। दोही पूछती है, फिर क्या हमने कभी डेट किया है? गुवन कहता है, कोई चांस ही नहीं। तो दोही चिढ़ते हुए कहती है, अगर हम साथ स्कूल नहीं गए और नहीं कभी डेट किया तो आखिर तुम्हारे मैनर्स कहाँ हैं? गुवन कहता है, मेरे सामने इंसानों की कोई औकात नहीं है। इस पर दोही को बहुत गुस्सा आता है, इसलिए वह उठकर जाने लगती है। लेकिन तभी उसे मैडम जू का मैसेज आता है, उस लड़के के साथ तुम्हारा सब कुछ सही चल रहा है ना? अगर कुछ भी गड़बड़ किया तो तुम्हें पता ही है मैं क्या करूंगी। इसीलिए दोही अपने फ़ोन में तीस मिनट का टाइमर ऑन करती है और टेबल पर बैठ जाती है। गुवन कहता है, ओ हेलो, मैंने ये पूरा रेस्टोरेंट बुक किया है।
शांति से खाना खाने के लिए। दोही कहती है, अच्छी बात है, पर थोड़ा ऑकवर्ड भी लग रहा है। गुवन कहता है, क्या तुम्हें समझ नहीं आता? शहर में और भी कई सारे रेस्टोरेंट्स हैं, तो तुम कहीं और नहीं जा सकती। दोही कहती है, तो तुम ही जाओ, तुम्हें तो पता भी होगा उन जगहों के बारे में। यह कहकर वह दूसरी ओर फेस कर लेती है और गुवन को गुस्सा आता है। वह सोचता है, आखिर यह पागल इंसान इतनी जिद्दी क्यों है। दूसरी ओर हम दोही के असली ब्लाइंड डेट को दिखाया जाता है, जो किसी अलग ही रेस्टोरेंट में बैठा हुआ था। वह दोही का प्रोफाइल देख रहा था, जिससे पता चलता है कि जब वह ग्यारह साल की थी तभी उसकी माँ और पिता की डेथ हो गई थी। तब मेरा ग्रुप की चेयरमैन मैडम जू ने दोही को अडॉप्ट किया था और अब वही उनका मेन बिजनेस चला रही है। दोही गलती से दूसरे रेस्टोरेंट में आ गई है और गुवन को अपना ब्लाइंड डेट समझ रही है। दोनों शांति से खाना खा रहे थे, लेकिन दोही सवाल करने लग जाती है, जिससे गुवन का दिमाग खराब हो जाता है। वह कहता है, क्या तुम शांत नहीं रह सकती? तुमने यहाँ आकर मुझे बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब किया है। दोही भी कहती है, मुझे भी यहाँ आने का बिल्कुल भी शौक नहीं था, बस और कुछ मिनट के लिए पोलाइट रहो और अपना बिहेवियर ठीक करो। गुवन कहता है, तुमने यहाँ आकर सबसे बड़ी रूड हरकत की है। दोही कहती है, पहले तुमने मुझसे रूडली बर्ताव किया, इसलिए मैं तुम्हें बस सच का आईना दिखा रही हूँ। फिर वह कहती है कि हमें कुछ बहानों के बारे में सोच लेना चाहिए जिससे हम हमारी फैमिलीज को कन्विंस कर सकें। गुवन पूछता है, आखिर तुम करने क्या आई हो यहाँ पर और मेरे साथ ऐसा क्यों कर रही हो? दोही कहती है, मुझे कोई शौक नहीं है ये सब करने का, मैं बस ऊपर वाले के ऑर्डर फॉलो कर रही हूँ। गुवन शॉकिंगली कहता है, ऊपर वाला? दोही कहती है, मैं ऑलमाइटी के ऑर्डर्स को कैसे मना कर सकती हूँ? गुवन ऑलमाइटी को गॉड समझ लेता है। दोही हंसते हुए कहती है, उन्हें गॉड बुलाना कुछ ज़्यादा ही हो गया, मैंने तो बस उनका नाम ऑलमाइटी जू करके सेव किया है, तुमने तो उन्हें भगवानी ही बना दिया। तब गुवन को समझ आता है कि ऑलमाइटी जू एक इंसान है। गुवन हंसने लग जाता है, लेकिन फिर कहता है, वह पहली इंसान है जिसने मुझे नर्वस फील कराया। तभी हम देखते हैं कि वही माफिया बॉस के गुंडे यहाँ पर पहुँच जाते हैं और दोही का सेट किया हुआ तीस मिनट का टाइम भी पूरा हो जाता है, इसीलिए वह गुवन को गुड बाय कहकर जाने लगती है। उधर गुंडे गुवन की ओर आ रहे थे, तभी उनके रास्ते में एक वेटर केक लेकर पहुंच जाता है। एक गुंडा केक की प्लेट को उछाल देता है जो उड़कर दोही के ऊपर गिरने जा रहा था, लेकिन तभी गुवन आकर दोही को साइड कर लेता है और एक हाथ से केक को पकड़ लेता है। दोही गुवन को देखती रह जाती है। केक उछलकर दोही के ऊपर गिरने ही वाला था, मगर तभी गुवन आकर दोही को साइड कर लेता है और दूसरे हाथ से केक को भी बचा लेता है और कहता है, आखिरकार तुम सेफ हो। जो कि वह केक के बारे में कह रहा था, लेकिन दोही सोचती है कि वह उसके बारे में कह रहा है। दोही तो बस गवन को देखने ही लग जाती है और उसके हैंडसमनेस पे फिदा हो जाती है।
गुवन केक को बड़े प्यार से देखता है और कहता है कि इसके वजह से मेरा केक खराब हो जाता। फिर केक लेकर वह खाने के लिए बैठ जाता है। वहीं दोही कुछ और ही समझ बैठी थी कि इसने मेरे बर्थडे के लिए केक भी मंगाया है, शायद यह इतना भी बुरा नहीं है, मेरे लिए सरप्राइज लाया है। वह गुवन की तारीफ करने लग जाती है और ब्लश करने लगती है। वहीं गुवन बड़े चाव से केक का पहला बाइट खाने जा ही रहा था, लेकिन माफिया बॉस का गुंडा उसका फर्स्ट बाइट गिरा देता है और उसे धमकाने लग जाता है कि आखिर तू है कौन और तुझे किसने यहाँ भेजा है, तूने हमारी बॉस के साथ क्या किया। लेकिन गुवन अभी केक खाने के मूड में था, इसीलिए उसे थोड़ा रुकने के लिए कहता है और बताता है कि मैंने एक महीने पहले इस रेस्टोरेंट को बुक किया था शांति से मेरा फेवरेट केक खाने के लिए, इसलिए मुझे अभी डिस्टर्ब मत कर, पहले मैं यह प्यारा सा केक चख लूँ, फिर तुम लोगों को देखूंगा। यह कहकर वह दूसरी बाइट खाने जाता है, मगर गुंडा उसे भी गिराकर केक को खराब कर देता है। इससे गुवन को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। वह कहता है कि बहुत तरह के कचरे होते हैं, कुछ रिसाइक्लेबल होते हैं और कुछ नॉन रिसाइक्लेबल होते हैं। तुम्हें देखकर नहीं लगता कि तुम्हें रिसाइकल किया जा सकता है, क्योंकि तुम सब गंदी नाली के कचरे हो। गुंडा अपने बंदों से गुवन को मारने के लिए कहता है। पहला गुंडा हथियार निकालकर उसे मारने जाता है, लेकिन गुवन उसे न्यूज़पेपर में बंद कर देता है। अचानक उस बंदे को गायब देखकर सब लोग शौक रह जाते हैं और जब गवन के हाथ की न्यूज़पेपर में उस बंदे की फोटो देखते हैं तो वे और ज्यादा डर जाते हैं। पूछते हैं कि आखिर तुम हो कौन। दूसरा बंदा अटैक करने जाता है तो गवन उसे भी पेपर के अंदर खींच लेता है और उसकी भी पेपर में फोटो आ जाती है। लेकिन जब दूसरे बंदे उसे मारने जाते हैं तो गवन पेपर को फोल्ड करके एक एक के सर पे मारने लग जाता है, जिससे वे सभी एक एक करके गायब हो जाते हैं। अंत में गुवन उन सभी को पेपर के अंदर खींच लेता है। वहीं दोही गुवन के बारे में सोचकर ब्लश कर रही होती है, इसलिए वह जल्दी से अपना टचअप कर लेती है और बाहर आ जाती है। लेकिन गुवन अपने केक के बारे में सोचकर काफी गुस्सा था। दोही आकर उससे केक के बारे में पूछती है। गुवन बताता है कि पार्टी खत्म हो चुकी है, इसलिए तुम भी निकलो। दोही कहती है, पर तुमने मेरा बर्थडे केक कैसे खा लिया? गुवन कहता है कि तुम्हारा बर्थडे केक खा गया और वैसे तुम्हारा बर्थडे हो, मुझे क्या फ़र्क पड़ेगा, इसलिए चुपचाप यहाँ से निकल जाओ, तुमने मेरा काफ़ी प्रेशियस टाइम वेस्ट कर दिया। यह सुनकर दोही को बहुत गुस्सा आता है और वह विश करके चली जाती है कि दोबारा हमारी मुलाकात कभी न हो। गुवन कचरा साफ करने के लिए न्यूज़पेपर को बाथरूम में फेंक आता है, जिससे सारे गुंडे बाहर आ जाते हैं। दोही कंपनी वापस जा रही थी, लेकिन उसका मूड बहुत खराब था गुवन की वजह से। वह मिशन से पूछती है कि इस आर्टिकल के पीछे कौन है। मिशन बताती है कि यह काम तुम्हारे नाम खराब करने के लिए मैडम जू की बेटी सुवान का है, जो मेरे ग्रुप की एक सब्सिडियरी कंपनी मेराई अप्रैल कंपनी की प्रेसिडेंट है।
दोही कहती है कि आखिर ये लोग मुझे शांति से रहने क्यों नहीं देते। तभी ट्रैफिक में एक बिल्डिंग के ऊपर दोही मेराई ग्रुप के बारे में एक न्यूज़ देखती है, जिसमें बताया गया है कि मेरे ग्रुप में पावर स्ट्रगल चल रही है, यानी कि मैडम जू के बाद कौन कंपनी का चेयरपर्सन बनेगा, इसको लेकर कंपनी के ओनर्स के बीच फाइट शुरू हो चुकी है। इससे फ्लैशबैक शुरू होता है, जिसमें दिखाया जाता है कि मैडम जू ने मेरे ग्रुप की स्थापना की थी और उनके दो बच्चे हैं। बड़ा बेटा नोस, जिसे मैडम जू मेरे ग्रुप संभालने के काबिल नहीं मानती। दूसरी छोटी बेटी सुवान, जिसका पति विदेश में रहता है, क्योंकि सुवान को बचपन से पेरिस में रहने का बहुत मन था। सुवान के ट्विंस बच्चे हैं ऑस्टिन और जस्टिन, और नोस का एक बेटा है। मैडम जू का एक भाई भी है, जिनका बेटा जू योग भी इस पावर स्ट्रगल में शामिल है, क्योंकि वह भी मैडम जू की दूसरी कंपनी संभालता है। और अंत में मैडम जू को जिस पर सबसे ज्यादा भरोसा है वह दोही है, जिसे मैडम जू ने सत्रह साल पहले अडॉप्ट किया था। तब से दोही मैडम जू के लिए सबसे इम्पोर्टेंट है और उन्होंने अभी तक सिर्फ दोही को ही अपना सारा काम संभालने का परमिशन दिया है, जिस वजह से मैडम जू के बच्चे उसे पसंद नहीं करते। मगर मैडम जू के रहते वे उसे कुछ भी कह नहीं पाते। दोही को यह साफ पता है कि वह इन सब के लिए एक वायरस की तरह है, जिसे ये सभी उनके साथ देखना नहीं चाहते, मगर मैडम जू दोही के बिना कुछ भी काम नहीं करती। प्रेजेंट में दोही को एक अननोन नंबर से कॉल आता है। नंबर था तेजुन, जो मेरे ग्रुप के फाइनेंशियल टीम का हेड था। वह दोही को बताता है कि उसके पास कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन है जिससे वह मेरे ग्रुप के चेयरपर्सन बन सकती है, लेकिन मिस्टर तेज उन बातों को फ़ोन पर नहीं बताएंगे। अगर दोही को इस बारे में जानना है तो उसे बाद में मिलने के लिए कहता है। दोही उससे कुछ पूछती, तभी कॉल काट दिया जाता है। दोही को इस पावर स्ट्रगल में कोई इंटरेस्ट नहीं था। तभी उसे मैडम जू का मैसेज आता है, जिसमें लिखा था, लगता है मेरा टाइम गया है, फिर मिलेंगे हेवन में। यह देखकर दोही काफ़ी घबरा जाती है। वह जल्दी से हॉस्पिटल पहुंच जाती है, जहां वह मैडम जू को देखकर बहुत रोने लग जाती है, क्योंकि उसे लग रहा था कि मैडम जू अब नहीं रही। लेकिन मैडम जू ने अपनी आंखें खोलकर कह दिया कि अब चिल्लाना बंद करो, मैं बस सो रही थी। यह सुनकर दोही को चैन पड़ता है, लेकिन वह इस मजाक से गुस्सा होकर जाने लगती है। मैडम जू उसे वापस बुलाती है। दोही मैडम जू पर गुस्सा करने लग जाती है। इस पर मैडम जू कहती है, क्या तुम्हें लगता है कि मैं कभी नहीं मरूंगी? इस पर दोही कहती है कि गॉड झूठे लोगों को हेवन में नहीं आने देते। मैडम जू कहती है कि इसीलिए तो मैं अच्छे काम करती हूँ, हर हफ्ते काफ़ी सारे पैसे डोनेट करती हूँ और ज़रूरतमंदों की हेल्प करती हूँ, इसलिए मेरे अच्छे काम देखकर भगवान मुझे एंट्री दे ही देंगे। दोही उन्हें मजाक बंद करने के लिए कहती है। मैडम जू कहती है कि एक सरप्राइज है तुम्हारे लिए, जो कि उसका बर्थडे केक होता है। दोही कहती है, आपको पता है ना कि मैं बर्थडे नहीं मनाती। इस पर मैडम जू कहती है कि इसीलिए तो मैं यह केक लाई हूँ, ताकि तुम्हारे साथ इन अच्छे पलों को याद रख सकूँ, क्योंकि मेरी मरने की उम्र हो ही चुकी है। वैसे मेरे मरने के बारे में सुनकर तुम्हें कैसा फील हुआ? तुमने हमारी सारी मेमोरीज को याद किया?
तुम बचपन से ऐसे ही हो, घर से भागकर कॉलेज चली गई। दो ही कहती है, क्योंकि आप पहले ही दिन इतनी लंबी कार लेकर मुझे पिक करने के लिए पहुंच गई थी। इस पर मैडम जू कहती है कि मैं नहीं चाहती थी कि दूसरे बच्चे तुम्हें किसी ऑर्फन चाइल्ड की तरह ट्रीट करें। दो ही कहती है, फिर आपने मेरे कॉलेज के बॉयफ्रेंड को पैसे देकर ब्रेक अप करने के लिए क्यों कहा? मैडम जू कहती है, क्योंकि मुझे उसकी शक्ल पसंद नहीं थी और वह तुम्हारे लिए सूटेबल नहीं था। फिर दो ही ब्लाइंड डेट के बारे में पूछती है, जिस पर मैडम जू कहती है, लुक्स पर ध्यान मत दो, वह लड़का अच्छा है, भले ही वह कैसा ही दिखता हो। दो ही कहती है कि सिर्फ शक्ल ही तो उसकी अच्छी है, बाकी वह बहुत ही बदतमीज और रूड किस्म का लड़का है। मैडम जू कहती है कि क्या वह तुम्हें हैंडसम लगा? फिर वह उसका फोटो निकालकर पूछती है कि क्या यह रियल लाइफ में अच्छा दिखता है? दो ही फोटो देखकर पूछती है कि आखिर यह है कौन? मैं तो गुवन नाम के लड़के से मिली थी, यह क्या कर रहा है? उसका कार्ड दिखाती है। मिशन को बुलाकर पता करती है कि उस मैच मेकिंग कंपनी से एक गलती हो गई थी, उन्होंने उसी रेस्टोरेंट के दूसरे ब्रांच का एड्रेस दे दिया था, इसीलिए जिस लड़के से आप मिली वह कोई दूसरा ही था। दोही को भी रियलाइज होता है कि इसीलिए वह इतना ज़्यादा चिढ़ रहा था। इधर गुवन को देखते हैं जो उसके इंस्टीट्यूशन के एक ऑडिटोरियम में आता है, जहां योंग नाम की लड़की एक ट्रेडिशन डांस प्रैक्टिस कर रही थी। वही सीट पर उसका असिस्टेंट बैठा हुआ था जिसका नाम था पार्क। यह वही 200 साल पहले जोसन एरा का भूखा आदमी था जिससे गवन ने 10 साल का कॉन्ट्रैक्ट साइन कराया था। गवन ने उस कॉन्ट्रैक्ट को काफ़ी ज़्यादा एक्सटेंड कर दिया है, इसीलिए वह अभी भी जिंदा है। इधर मैडम जो मिशन से कहकर गवन को कॉल लगवाती है और उनके मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से दोही ने जो उसका टाइम वेस्ट किया उसका कंपेंसेशन की बात करती है, लेकिन गुवन तो रूडली मना कर देता है। जोसन दोही कहती है कि देख लिया ना ये कितना ज़्यादा रूड था, और मैडम जू कहती है कि जो हुआ जाने दो इसे, लेकिन तुम जल्दी से अपना पार्टनर ढूंढ लो और शादी कर लो क्योंकि मैं मरने से पहले तुम्हारी शादी देखना चाहती हूँ। इसकी तैयारी मैंने कर रखी है। यह कहकर वह अंगूठी का बॉक्स निकालती है जिसमें दो अंगूठियां थीं। दोनों अंगूठियां उसने दोही की उंगली में पहना दी और कहती है कि अपना सूटेबल पार्टनर मिलते ही बिना देर किए ये अंगूठी पहना देना, तब तक इसे पहने रखना। से हमें समझ आता है कि उसके बर्थडे के दिन ही उसकी मॉम एंड डैड की डेथ हुई थी, इसीलिए दोही अपना बर्थडे नहीं मनाती, लेकिन मैडम जू के लिए दोही हैप्पीली बर्थडे मनाती है और उनके अच्छे हेल्थ की विश करती है। इधर दोही की कॉल आने की वजह से गुवन को अपने केक की याद आ जाती है, इसीलिए वह चिढ़कर जाने लग जाता है। तभी पार्क आकर उससे पूछने लग जाता है कि इतने चिढ़े हुए क्यों लग रहे हैं। गुवन कहता है कि क्योंकि मुझे अपना फेवरेट केक खाने को नहीं मिला। इसीलिए पार्क पूछता है कि फिर आप इतने टाइम कहाँ बिजी थे। गुवन कहता है कि एक ब्लाइंड डेट। उसने ये कहा ही था कि स्टेज में डांस कर रही गायों चिल्लाकर कहती कि डेट, आखिर तुम किसे डेट कर रहे हो? क्या वो लड़की मुझसे ज़्यादा खूबसूरत है? कहीं तुमने उसके साथ नाइट स्पेंड तो नहीं किया? गुवन तो उसकी बातें सुनकर शौक रह जाता है और कहता है कि इसे इतनी दूर से कैसे सुना दिया। गुवन तो काम का बहाना देकर पार्क को लेकर यहाँ से भाग जाता है।
इधर मिस्टर तेजिन, जो दोही को इन्फॉर्मेशन देने वाला था, उसे एक आदमी मार देता है। इधर गुवन अपने पावर से अपना सारा ऑफिशियल काम कर रहा था, तभी यहाँ पे गायों चिल्लाते हुए पहुंच जाती है कि आखिर वो लड़की है कौन जिसके साथ तुम डेट पर गए थे। पार्क आकर उसे समझाता है कि ऐसी कोई बात नहीं थी, बस थोड़ी सी मिसअंडरस्टैंडिंग थी। तो हमें पता चलता है कि पार्क और गायों दोनों ही पिछले जन्म से गुवन के साथ हैं और योंग को गुवन पे क्रश भी होता है, लेकिन गुवन को वो दोनों ज़्यादातर इरिटेट ही करते थे, इसीलिए वह उन्हें कहता है कि तुम दोनों को मैंने बेकार ही जिंदा रखा है। पार्क कहता है हाँ हाँ पता है, आप अकेले नहीं रहना चाहते, इसीलिए तो आपने हम दोनों को जिंदा रखा है। गुवन थोड़ा अकड़ दिखाते हुए कहता है कि मैं एक इमोर्टल डीमन हूँ, मैं इतने सालों से अकेला रहा हूँ, मुझे क्यों तुम दोनों की ज़रूरत पड़ेगी? तुम्हें क्या पता इमोर्टल होने का अलग ही मज़ा है, इसे तुम इंसान कभी नहीं समझ सकते। इसके बाद वह उन्हें काम पे लगने के लिए कहता है। दूसरी ओर हम दोही को देखते हैं जो एक बीच पर आती है जहां वह अपने मॉम डैड के साथ आया करती थी। तो यहाँ पर वह अपने मॉम डैड को याद करती है और उनके साथ बिताए हुए पलों को याद कर रही होती है। दूसरी ओर हम दोही को देखते हैं जो रात के बारह बजे तक बीच पर ही होती है। बारह बजने के बाद वह कहती है कि आखिरकार मेरा श्रापित बर्थडे खत्म हुआ। तभी एक कैब का ड्राइवर आता है और कहता है कि आपकी गाड़ी आ चुकी है। अभी वह ड्राइवर को देखती है जिसके गले पर खून के निशान थे, तो उससे पूछती है कि आखिर तुम हो कौन? तो हम देखते हैं कि यह वही किलर था जिसने मिस्टर तेज इनको मारा था। ड्राइवर गाड़ी रोक कर कहता है कि यह पूछो कि तुम आखिर क्यों मरने वाली हो। कहकर वह उसे क्लोरोफॉर्म सुंघाकर बेहोश करने लग जाता है। जिस बीच वह उसे बताता है कि तुम्हारी मौत की वजह मैडम जू है, इसीलिए वह उस आदमी को धक्का देकर कार से बाहर निकल जाती है और भागने लग जाती है। यह वही एपिसोड के शुरुआत का सीन था। इधर क्लॉक टावर के ऊपर से गुवन अपने शिकार को ढूंढ रहा था जिसकी कोई विश हो या फिर उसे किसी तरह की मदद चाहिए। तभी उसकी नज़र दोही पर पड़ जाती है, तो उसकी तरफ इशारा करके कहता है कि मिल गई। तो उधर दोही भागते हुए जा रही थी, तभी सामने की ओर से कोई आता हुआ दिखता है। इसे देखकर वह हैरान होती है और उसके दिमाग में यही सब बातें चल रही थी कि आखिर वह मुझे बचाने आ रहा है या फिर मारने। उसे शक भी हो रहा था कि कहीं यह किलर और वह एक साथ मिले हुए तो नहीं है। पर जो भी हो, वह गुवन की ओर भाग कर जाती है और उसे हेल्प करने के लिए कहती है। लेकिन गुवन कहता है इससे पहले तुम्हें मेरे साथ एक डील करनी होगी। तो वह कहती है कि अभी इन सब का टाइम नहीं है, उसके हाथ में चाकू है, दिखाई नहीं देता। गुवन कहता है ठीक है, फिर देख लो तुम, मैं जा रहा हूँ। तो ही उसे रोककर डील के लिए मान जाती है। गुवन कहता है कि वैसे तो मैं कॉन्ट्रैक्ट साइन करवाने से पहले किसी की हेल्प नहीं करता, पर इस आदमी को देखकर मेरे हाथों में खुजली हो रही है। यह बोलकर वह उसे मारने जाता है। मौका देकर दो ही कार के पास भाग जाती है।
वह कार स्टार्ट करने जा ही रही थी कि तभी गुवन उस किलर को कार के ऊपर फेंक देता है। इससे दोही काफ़ी घबरा जाती है। तभी गुवन उसकी ओर आ रहा था और उसकी आंखें लाल हो चुकी थीं। वह देख तो वही तो घबराकर कार से निकल जाती है और ब्रिज के उस पार छुप जाती है। तो गवन उसके पास आता है, उसकी ओर हाथ बढ़ाकर कहता है कि तुम्हें हमारी डील तो याद है ना। दोही जैसे ही उसका हाथ होल्ड करती है, गुवन के हाथ में जो होली क्रॉस का निशान था वह ग्लो करने लग जाता है। दोनों एक दूसरे को देख ही रहे होते हैं कि इतने में किलर कार को बहुत तेजी से भगाकर उनकी ओर आने लगता है। इसे देखकर दोही डर जाती है, लेकिन गुवन एक चुटकी मारता है उसे देखकर, लेकिन उसकी पावर काम नहीं करती। दोही का हाथ तो डर के मारे छूट जाता है और वह नीचे गिरने लग जाती है। तो गुवन उसके साथ ही कूद जाता है, लेकिन पानी के अंदर गुवन बेहोश हो जाता है। वह तो नीचे डूबते हुए जा रहा था, तो ही दोही ऊपर उठने लग जाती है। लेकिन जैसे ही वह उसका हाथ होल्ड करती है उसे खींचकर ऊपर उठाने के लिए, तभी गुवन के हाथ का होली क्रॉस दोही के हाथ में ट्रांसफर हो जाता है। इसके बाद वह भी बेहोश हो जाती है। सीन कट होता है। जैसे ही दोही को होश आता है तो वह समंदर के किनारे पर थी। सामने गुवन को खड़ा देखती है। वह उसके पास जाती है, उसका सिर चकरा रहा था। वह अपने सिर पे हाथ लगाती है। तभी गुवन को उसके हाथ में वह होली क्रॉस दिख जाता है, जिसे देखने के लिए वह उसका हाथ खींचता है और शॉकिंगली उसे देखने लग जाता है। तभी पानी का एक वेब पत्थरों से आकर टकराता है, जिससे पानी उनके ऊपर उड़ता है, लेकिन पानी हवा में ही रुक जाता है। इसे देखकर दोही हैरान होती है और इसी के साथ पार्ट टू का एंड यहीं पर होता है। ड्रामा आगे काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। जल्दी ही मिलते हैं अगले पार्ट में। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब और बेल आइकॉन हिट कर दो। जल्दी ही मिलते हैं अगले पार्ट में। तब तक के लिए take care and bye bye.